Hello friends, welcome back to my channel. तो मिस मत करिएगा आज के वीडियो को, क्योंकि आज की वीडियो होने वाली थोड़ी इंटरेस्टिंग। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा किस तरीके से आप अपना WhatsApp का होम स्क्रीन चेंज कर सकते हैं। हालांकि पहले आपने सुना होगा कि WhatsApp सेटिंग में आप अपने चैट का स्क्रीन चेंज कर सकते हैं या चैट का वॉलपेपर चेंज कर सकते हैं, पर इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपने WhatsApp का होम स्क्रीन आप चेंज कर सकते हैं। हालांकि यहाँ आप देख सकते हैं कि किस तरीके से आप अपना चेंज करेंगे। जैसे कि आप ये देख सकते हैं यहाँ पे दिया हुआ है आपका WhatsApp का background, जो background आप दिया हुआ है वो वाइट कलर का दिया हुआ रहता है। तो अब आप इसको भी चेंज कर सकते हैं, पर इसको चेंज करने के लिए कुछ प्रोसीजर हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो में और देखते हैं किस तरीके से आप अपना होम स्क्रीन चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, हम जाएंगे WhatsApp पे। तो फटाफट से WhatsApp चले जाते हैं और यहाँ पे हम देख लेते हैं। पहले आपको कर लेना है बैकअप अपने WhatsApp का, क्योंकि इनकेस अगर ऐप डिस्टर्ब हो जाता है तो आपको बैकअप मिल जाएगा। तो जल्दी से फटाफट चले जाते हैं हम और कर लेते हैं बैकअप। तो इधर आपको मिल जाएगा चैट ऑप्शन, और चैट ऑप्शन में जाके आप अपनी चैट का बैकअप कर सकते हैं। तो इधर आप कर सकते हैं अपनी चैट का बैकअप। तो ये मैं कर रहा हूँ, अपने चैट के सारे बैकअप कर ले रहा हूँ। इनकेस अगर ऐप वगैरह डिस्टर्ब हो गया तो मेरे को बैकअप मिल जाएगा। तो ये मेरा बैकअप हो रहा है। मैं फटाफट से इस वीडियो को फॉरवर्ड करता हूँ। तो ये मेरा बैकअप कंप्लीट हो चुका है। अब हमें क्या करना है, अब हम इस ऐप को करेंगे अनइंस्टॉल। तो फटाफट से जाके हम इस ऐप को कर लेते हैं अनइंस्टॉल। तो ये मैंने कर दिया इसको अनइंस्टॉल। और अब हम चलेंगे एक APK file पे, जो कि इसका WhatsApp का एक सेकेंडरी ऐप है। तो हम चलते हैं APK file पे, और ये फाइल का Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा। तो हम चलते हैं APK file पे और इंस्टॉलेशन APK file, और ये आपका डाउनलोड्स रहेगा। ये आप डाउनलोड्स में आ सकते हैं, मैंने डाउनलोड्स में सेव किया हुआ है। तो ये रहा APK file, ये ऑलरेडी इंस्टॉल चुका है। तो ये मैं इसको फटाफट से इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो मैंने क्लिक कर दिया इंस्टॉल पे, तो ये इंस्टॉल हो रहा है। तो इस फाइल का Link मैं आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्रोवाइड कर दूंगा, तो आप वहां से जाके इस Link को डाउनलोड कर सकते हैं और ऐप को इंस्टॉल कर सकते हैं। ये WhatsApp का सेकेंडरी ऐप है या फाउंड ऐप बोल दो। तो ये हम इसको इंस्टॉल कर रहे हैं। तो ये ऐप हो चुका है इंस्टॉल। अब हम इसे करते हैं ओपन। तो हम जब इसे करते हैं ओपन, यहाँ दो ऑप्शन दिखाता है, रजिस्टर और एग्री का। हम सीधे एग्री एंड कंटिन्यू कर सकते हैं। और यहाँ पे तो easily connect with friend and family, इसको not now कर दीजिए। तो यहाँ आप जिस नंबर से रजिस्टर थे उसे आप रजिस्टर कर दीजिए। मैं ये स्टेप को फॉरवर्ड कर देता हूँ। तो ये अब बोल रहा है कि आपको फाइंड करना है बैकअप, तो बैकअप आप इसे फाइंड कर सकते हैं। तो इसे आप कंटिन्यू कर दीजिए, अगर बैकअप होगा तो ले लेगा वो। अलाउ कर दीजिए सारे परमिशन। तो इसमें दिखा रहा है बैकअप फाउंड हुआ है, तो इसे आप रीस्टोर कर सकते हैं बैकअप को। तो ये मैं बैकअप को रीस्टोर कर रहा हूँ। ये बैकअप ऑलरेडी रीस्टोर हो चुका है। इसको नेक्स्ट क्लिक कर दिया। अब यहाँ पर यूज़र नेम डाल सकते हैं कुछ भी।
ये सब इसको आप क्लोज़ कर सकते हैं। अब मैं बताऊंगा किस तरीके से आप अपना WhatsApp चेंज कर सकते हैं। तो अब ये रहा, ये ऊपर में आपको ऑप्शन दिख जाएगा फॉरवर्ड मैसेज का, तो इधर आप क्लिक कर सकते हैं। इधर आपको ऑप्शन में जाना है यूनिवर्सल, इधर में आपको ऑप्शन दिख जाएगा यूनिवर्सल का, और सबसे ऊपर में आपको दिख जाएगा ऑप्शन कलर्स का, और उसके बाद आपको जाना है background पे। तो background पे आपको फ़ोटो चूज़ करने के लिए बोलेगा, तो इधर आप गैलरी से कोई भी फ़ोटो चूज़ कर सकते हैं। और मैं हालांकि कोई भी एक फ़ोटो चूज़ कर लेता हूँ। ये मैंने एक फ़ोटो चूज़ कर लिया। लोडिंग वॉलपेपर हो रहा है, सेट कर रहा है, सेट कर दे रहे हैं। तो अब आप बैक करके देख सकते हैं कि किस तरीके से आपका वॉलपेपर चेंज हो चुका है।
तो आप देख सकते हैं कि आपका background चेंज हो चुका है, होम स्क्रीन का background चेंज हो चुका है। तो बस आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा और हाँ, इसे शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्त लोगों के साथ, जिससे दोस्त लोग भी अपना background चेंज कर सके। और हाँ, आपका कोई भी डाउट हो तो नीचे आप मेरे को कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।